आज हर्याना के सियम ने कहा कि अब हर्याना के लड़के कस्मीर से लड़की ला पाएंगे कितना मज़ेदार है सोचिए अपनी लड़की को पेट में मार देंगे और अपने लड़कों के लिए लड़की कस्मीर से लेकर के आएंगे हर्याना एक ऐसा एस्टेट है जहां सबसे ज्यादा भुरुन हद्या होती है पेट में बच्चियों को मार दिया जाता है और उसे स्टेट में जब आप घूमेंगे तो हर दिवार पे हर ट्रक के पीछे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का स्लोगन लिखा रहता है और वहाँ पे जो रेशियो है मेल और फिमेल का वो देश में सबसे ज़्यादा खड़ाब है और उस देश के सीम ये कह रहे हैं कि लड़की कस्मीर से लगर के आएंगे हमारे राज बिहार के डिवटी सीम ने कहा कि अब बिहारियों को कस्मीर में काम मिलेगा बताईए इनको देख करके सर्म सर्मा जाएगा अगर इनको देख ले सर्म तो रास्ता बदल ले इनको देख करके आप किसी एस्टेट के डिप्टी सी एम है आपकी रिस्पॉंसलिटी है कि आपके स्टेट के यूथ माइगरेट करके दूसरे स्टेट में ना काम करने के लिए जाए ऐसा वर्किंग कंडिशन आप पैदा कर सके कैसे सवालों को डाइवर्ट किया जा रहा है और यूथ यूथ प्रोपगेंडा का सिकार है टिक टॉक बीडियो बना रहा है फेस्बूक, वाटसेप, ट्विटर, इंस्टाग्राम तमाम तरीके की चीजे हैं कम्मुनिकेशन इतना फास्ट हो चुका है हर चीज का इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुँच रहा है फिर भी आप ये नहीं समझ पा रहे हैं कि आपके जीवन के मूल सवाल क्या है मेरे जीवन का मूल सवाल ये है कि जब मैं पैदा हुआ कुछ दिनों के बाद जब हमारा इंटरेस्ट डेवलप हुआ तो मैं कौन सा कैरियर चुनू ये मेरे उपर निर्वर करता है ये मेरे माबाब के सपनों के उपर निर्वर नहीं करता है मैं तै करूँ कि मुझे कौन सा कैरियर चुनना है और उस कैरियर में अगर हमने quality अपने भीतर पैदा की है मान लिजे कि मैंने ये carrier चुना कि मैं गिटार बजाओंगा अगर मैं एक अच्छा गिटारिस्ट बन गया हूँ तो मुझे बटा और गिटारिस्ट social acceptance मिले हर कोई हर काम तो नहीं करता है यहां जो आप सब लोग बैठे हुए हैं आप में से किसी ने भी mobile नहीं बनाया होगा mobile को तो कोई और बना रहा है लेकिन आप भी तो कुछ कर रहे होंगे किसान आनाज पैदा करता है engineer engineering tool बनाता है मजदूर मजदूरी करता है सफाई कर्मचारी सफाई करते है कोई खाना बनाता है कोई खाना पहुचाता है कोई खाना उगाता है इसी तरह से तो society चलती है लेकिन कौन क्या करेगा यह चुनने का अधिकार उसको नहीं है पर लिख लेने के बाद मान लिजे कि हम engineer बने हैं इंजीनियर बनने के बाद हम घर घर घूम करके एकवागाड क्यूं बेचेंगे अगर एकवागाड ही बेचना है तो फिर इंजीनियर बनने की क्या जरूरत हैं को समझा दीचे अगर मुझे एकवागाड बेचना है तो मैं इंजिनियरिंग क्यों करूंगा और अगर मैंने इंजिनियरिंग की है तो मुझे एकवा गाड क्यों बेचना परेगा ये जो सिचुएशन है इस सिचुएशन को प्रोपगेंडा के माध्यम से कवर अप करने की कोशिश की जा रही है नतीजा ये हो रहा है की सिचिजन सीप क्या होता है कोंस्टिचुशनल राइट क्या है दिमोक्रिटिक प्रोसेस क्या होता है उन तमाम चीजों के बारे में एडजेक्ट इनफोर्मेशन हमारे पास नहीं है डिमोक्रिसी का मतलब मेजेरिटोरियन स्टेट नहीं होता है डिमोक्रिसी का मतलब कि जिसकी संख्या जादा होगी वो बात सही होगी ये डिमोक्रिसी नहीं होता है डिमोक्रिसी का मतलब ये होता है कि जो माइनरिटी व्यूज है जो कम लोग है जो उनका identity है, जो उनका expression है, उसको भी a space मिलेगा, ये democratic होने का मतलब होता है democracy और constitution की अगर हम बात करते हैं, तो सरकार का काम यदि कानून पास करना है, तो विपक्ष का काम उस कानून का बिरोध करना है ये कैसे हो गया इस देश में, कि सरकार के किसी भी policy का, अगर opposition बिरोध करती है, तो उसको immediately पाकिस्तानी कह दिया जाता है बताईए, MP बने हैं हिंदुस्तान में, वोट दिये हैं हिंदुस्तान में, बैठे हुए हैं हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में, और सरकार का बिरोध करने के लिए ही वहाँ पे बैठे हुए हैं चुने हुए विपक्ष हैं देश के लोगों ने वोट दे करके विपक्ष के रूप में चुना है और तब यदि सरकार की आलोचना करें तो पाकिस्तानी कह दिया जाता है इस तरीके का picture इस तरीके का meme बनाया जाता है कि सरकार के समर्थक कहते हैं कि पाकिस्तान भी दुखी है 370 हटने से और भारत का विपक्ष भी दुखी है आप कैसा लोगतान्तरिक प्रोसेस तयार कर रहे हैं कभी आप भी तो विपक्ष में बैठेंगे हैं और कभी आप भी विपक्ष में थे मान लीजिए कि लोग तांतरिक प्रकिरिया में डिमोक्राटिक प्रोसेस में यही परिपाटी बन जाए तब तो डिमोक्रिसी तो बचेगी ही नहीं तब तो अथिरिटेरियन एस्टेट बन जाएगा कुछ दिनों के बाद जो है यहाँ पे डिमोक्रिसी नहीं डिक्टिटोरियल जो है establishment आ जाएगा जो लोग देश भक्ती के नाम पे सरकार की अंध भक्ती कर रहे हैं दरसल वो चाहे अंचाहे देश विरोधी काम कर रहे हैं इस बात को उनको समझना चाहिए अगर आपको देश से प्यार है तो आप कमजोर से सवाल मत पूछिए ताकतवर से सवाल पूछिए डिमोक्रिटिक होने का मतलब विपक्ष से सवाल पूछना नहीं होता है डिमोक्रिटिक होने का मतलब सरकार से सवाल पूछना होता है अगर देश के लोग देश की मजरिटी विपक्ष के पास होती तब वो विपक्ष में क्यों होता तब तो उसकी सरकार होती नए आपको लोगों ने समर्थन किया है लोगों ने अल्रेडी उनको वोट दे दिया है वोट देने के बाद अब उनकी भक्ती करना बंद कर दीजिये उनसे सबाल पूछना शुरू कीजिये लेकिन यह जो प्रोसेस है यह प्रोसेस सबसे पहले हमको कहां सिखाया जाएगा यह प्रोसेस सबसे पहले हमको हमारे घर में सिखाया जाएगा ना हमारी फैमिली में सिखाया जाएगा ना फैमिली के बाद हमको घर में डिमोक्रिटिक है कितने लोग अपने आफिस में डिमोक्रिटिक है कितने लोग जब बस में चलते हैं ट्रेन में चलते हैं मेट्रों में चलते हैं सरकों पे चलते हैं तो डिमोक्रिटिक बहेवियर करते हैं आप ही डिमोक्रिटिक नहीं है और चाहते हैं कि यूथ डिम को नहीं है भाई से सवाल पुछने का अधिकार यदी बेहन को नहीं है और परोसी से सवाल पुछने का अधिकार यदी परोसी को नहीं है जब society democratic नहीं है तो estates कैसे democratic हो जाएगा खूब अच्छा constitution लिख दिजिए अच्छी अच्छी बातें उसमें लिख दिजिए सोचलिस्ट, डेमोक्रेटिक, रिपब्लिक, सेकुलर, सब लिख दीजिए ये सब किताबी बातें होंगी किताब में ही लिखा रह जाएगा और मैंने अपना उदारन आपको इसलिए प्रस्तूत किया कि हमारे साथ जो हो रहा है वो कोई exclusive बात नहीं है इस देश के हजारों, लाखों, करोरों नौजवान के साथ गई हुआ है कि उसके जीवन में क्या होगा ये उसके हाथ में नहीं है और जीवन भर अगर वो un-democratic practice और behavior का सिकार रहा है तो जब वो position में आएगा तो वो कैसे democratic बन जाएगा इस बात को हम लोगों को गंभीरता से विचार करना चाहिए और इस लिहाज से मैं आपको कहता हूँ कि आज का youth misinformation का सिकार है आज का youth propaganda का सिकार है आज का youth un-democratic process और behavior का सिकार है लेकिन आज के youth के पास information की accessibility है आज के youth के survival के लिए democracy के अलाबे और दूसरा कोई alternative नहीं है और आज का youth rational और logical भी बन सकता है अगर उस process आने के लिए तयार हो तब इसलिए इस house में मैं ये propose करना चाहता हूँ सबसे पहली बात तो बिल्कुल hopeless नहीं होना है hopeless इसलिए नहीं होना है कि आज जो situation create हुआ है इसके लिए past responsible है इसके लिए history responsible है और आज जो हम behave करेंगे उसी से हमारा future decide होगा इसलिए मैं तो कई बार भाजपा को और इस सरकार को मनी मन बधाई देता हूँ वो इसलिए कि भाजपा यदी नहीं आती तो इस देश में secularism का असली मतलब क्या होता है वो हमारे जनरेशन को पता नहीं चल पाता है भाजपा यदी नहीं आती तो क्यों भारत जैसे देश के लिए जहां इतनी ज़्यादा diversity है उसमें democracy का क्या value है ये लोगों को समझ में नहीं आ पाता भाजपा यदी नहीं आती तो इस देश में बहुत सारे सवाल आज भी political question नहीं बन पाते कम से कम इस दवाव में ही सही लोग अब राजे राजवारे दिखाने वाले हेलिकॉप्टर से उरने वाले और कभी जनता के बीच नहीं जाने वाले नेताओं का हकीकत तो जानने लगे है ना बरना इसे कैसे हुआ आप मुझे बता दीजिए कि emergency impose करने के बाद एक बार के लिए सिर्मती इंद्रा गांधी जी हारी और अगली बार thumming majority से वो जीत करके आ गई कैसे इसे संभव हुआ असल बात ये है कि जब तक social institutes democratic नहीं होंगे जब तक family के अंदर democratic practice और behavior को ensure नहीं किया जाएगा जब तक दूसरे जो हमारे institutions हैं उसको हम democratic बनाने का प्रियास नहीं करेंगे वहां हम scientific temper logical understanding, rationality इन तमाम चीज़ों को spread नहीं करेंगे तब तक एक progressive, democratic जो equality, socialism और secularism में बिहेव करता हो ऐसी society और state का निर्मान करने में ऐसे problem आते रहेंगे इसलिए hopeless होने का कोई जरूरत नहीं है क्योंकि logically एक बात सोच करके हमको बताईगे कि हम कुछ नहीं करें हाथ पे हाथ धर के बैठे रहें फिर भी यह जो बाहर बारिश हो रही है यह नहीं रुकेगी रुकेगी ना एक दिन बारिश रुक जाएगी ठंदा आ जाएगा फिर ठंदा भी हमेशा के लिए नहीं रहेगा फिर गर्मी आ जाएगी फिर गर्मी नहीं रहेगा फिर बारिश शुरू हो जाएगी अगर हम थोरा सा भी historical process को समझते हैं तो हमको बिल्कुल निरास नहीं होना चाहिए हमारे साथ जो आज हो रहा है उसके लिए past responsible है और आज जो हम करेंगे उससे ही हमारा future safe लेगा उसी से हमारा future decide होगा और इस बात से मैं तो अपने आपको बहुत ही भागवाग तो नहीं मानता लेकिन फिर भी सोभागिसाली समझता हूं कि 90 के बाद जो लोग पैदा हुए है असल में वो इस दोर में पैदा हुए है जैसे यूरोप में industrial revolution हुआ था उस वक्त की जो generation ने एक fast historical process को होते हुए देखा change को होते हुए देखा वो witness करने का मौका हम लोगों को मिला है कि 90 में बहुत सारी चीज़ें हम लोग होते हुए देखे जो एक welfare state था उस welfare state की जो कमी कमजोरी थी welfare state को जो करने वाले लोग थे welfare के नाम पे किस तरीके से समाज का welfare करने की बज़ाए उन्होंने अपने अपने परिवार का welfare किया इस तरीके का political class पैदा हुआ scientific technological revolution के चलते बरी बरी मसीनों की जगा हाथ में छोटे छोटे मोबाईल और छोटा छोटा computer बन करके तयार हो गया cultural जो changes हुए वो और ज़्यादा तेज हो गया क्योंकि अमेरिका में लोग कैसे खाते हैं यह आप अमेरिका जाए बिना मैंगलूरू में बैठ करके देख सकते हैं तभी तो आप KFC का चिकन खा रहे हैं चिकन तो आप पहले भी खा रहे थे मुगलाई चिकन होता था उसमें मुर्ग मसलम होता था लेकिन अभी आप जो है जहां चेंजेज को हम लोग बहुत रेपीडली होते हुए देख रहे हैं और मैं समझता हूँ कि इस चेंज में हमारी जो भूमी का है वो यह है कि हमारा जो हिस्टोरिकल रूट है उस हिस्टोरिकल रूट को हम पकर करके रखें और हिस्टोरिकल रूट में हमारे सर्वाइवल के लिए जो पॉलिटिकल सिस्टम सबसे जादा सुटेवल है वो है डिमोक्रेसी इसी लिए डिमोक्रेसी के पक्ष में यूथ को ट्रेंड करने के लिए हमको सरकार पांच साल में बनेगी बदलेगी उसका इंतजार नहीं करना चाहिए अपने आस पास लोगों को हमको डिमोक्रेटिकली ट्रेंड करने की कोशिश करना चाहिए उनके भीतर साइन्टिफिक टेंपर को डेवलब करने का परियास करना चाहिए उनको लॉजिकल और रैशनल बनाने का परियास करना चाहिए और मैं आपको आस्वस्त कराना चाहता हूँ मैं यही प्रपोज कर रहा था कि कुछ भी हो जाए पात साल दस साल के लिए कोई भी आ जाए बाईयों बहनों कहकर के वो कितना भी आपको गुमरह करने की कोशिश कर ले इस देश में डिमोकरसी का कोई विकल्प नहीं है डिमोकरसी थी डिमोकरसी है और डिमोकरसी रहेगी इस बात को याद कर लीजिए